उधारण 16 यदि साइन 34 अंश बराबर P हो तो कौट 56 अंश का मान ग्याद करो हल साइन 34 अंश बराबर P हमारे पास दिया है हम साइन 34 अंश को लिख सकते हैं साइन कोश्टक में 90 अंश रिण 56 अंश क्योंकि 90 में से 56 को घटाने पर हमें 34 प्राप्त होता है तो साइन 34 अंश के स्थान पर हम साइन 90 अंश रिण 56 अंश लिखे बराबर P साइन 90 अंश रिण थीटा जो होता है वह कौस थीटा होता है तो थीटा के स्थान पर 56 अंश है तो यहां पर यह बन जाएगा साइन 90 अंश रिण 56 अंश कॉस 56 अंश बराबर P इसे हम समीकरण एक मानते हैं हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि साइन की घाथ दो थीटा धन कॉस की घाथ दो थीटा का मान बराबर एक होता है या कहीं हम साइन की घाथ दो थीटा को बाइपक्ष में लिखते हैं बराबर एक और कॉस की घाथ दो थीटा का पक्षांतर करते हैं तो यह रिण कॉस की घाथ दो थीटा बन जाएगा अब कहीं हम थीटा की स्थान पे साइन की घाथ दो थीटा की स्थान पे 56 लिखते हैं क्योंकि हमको कॉट 56 का मान ग्याद करना है तो कहीं हम थीटा की स्थान पे 56 लिखते हैं तो साइन की घाथ दो 56 बराबर यह बन जाएगा एक रिण कॉस की घाद दो और थीटा की स्थान पे हमने 56 लिख दिया बराबर या हमने समी करण एक में कॉस 56 बराबर पी ग्याद किया था तो हम कॉस 56 के स्थान पे पी का मान रखेंगे तो यहां पे हमें प्राप्त होंगा साइन की घाद 2 56 बराबर एक रिण कॉस 56 का मान पी होए समी करण एक से और इसकी घाद 2 है तो एक रिण पी की घाद 2 या साइन 56 बराबर वर्ग को या घाद को साइन की घाद 2 को आप अक शंतर करेंगे तो यह बन जाएगा वर्ग मूल एक रिण पी की घाद 2 अतहा साइन की घाद 2 56 को हम साइन की घाद 56 बराबर वर्ग मूल एक रिण पी की घाद 2 इसे हम समी करण दो मानते हैं अतहां समी करण एक वर दो से हमें ग्याद करना है कॉट 56 का मान क्योंकि हम जानते हैं कॉट थीटा का मान होता है कॉस थीटा बटा साइन थीटा तो हम कॉट 56 के स्थान पे कॉस 56 बटा साइन 56 लिखेंगे और हमने ग्याद किया है कॉस 56 का मान पी है समी करण एक से उसी तरह से साइन 56 का मान हमने निकाला है वर्ग मूल एक रिण पी की घाथ दो तो हमने ग्याद किया कि कॉट 56 जो है उसका मान पी बटा वर्ग मूल एक रिण पी की घाथ दो तो हमने इस तरह से कॉट 56 का मान ग्याद किया तो यह ही सुधारण का हल होगा